अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं Visual Literacy में Visual Language Features के कुछ और चीज़ें। एक चीज़ तो हमें समझ आ गई, ये जो विजुअल्स हैं, इलस्ट्रेशंस हैं, तस्वीरें हैं, ये एक मैसेज रखते हैं, ये एक सेल्फ एक लैंग्वेज है और इस लैंग्वेज में बहुत से पैगामात हैं आपके लिए। तो पिक्चर सिर्फ पिक्चर्स ही नहीं है, they are actually a language जो आपको कुछ कन्वे कर रही हैं, जो आपको कुछ कम्युनिकेट कर रही हैं। तो आज हम कुछ और फीचर्स देखते हैं, आ, वो क्या हैं। हमारे सामने पहले आ रहा है शॉर्ट डिस्टेंसेस, कि कितना डिस्टेंस है उस कैरेक्टर का, ऑब्जेक्ट का तस्वीर में आपसे जब आप उसे पढ़ रहे हो। सो क्लोज, मिड और long shot suggest a level of intimacy with viewers. किस किस्म की हमें मिलती है, हम ये देखते हैं कि कैरेक्टर्स कहाँ पे है, बिल्कुल आपके पेज के एंड पे है, ऐसे लगता है जैसे वो आपसे बहुत दूर है, या बिल्कुल आपके बॉटम पे है, ऐसे लगता है जैसे वो बिल्कुल आपके साथ है, जब आप किताब खोलते हो तो वो आपके साथ लगा हुआ है, ये सेंटर में है और वो आपको देख रहा है कि जैसे वो आपसे बात कर रहा है। तो जितनी दूर है वो पेज में और जितनी आप उसको डिस्टेंस आपकी विजुअलाइजेशन से है, उसकी इंटीमेसी आपसे उतनी कम है, जितने वो करीब है उतनी ज़्यादा है। तो सच अ इम्पॉर्टेंट और interesting feature. Angles, high, low और eye level create various power relationship with the viewer. तो बुनियादी तौर पे आपके जो एंगल्स हैं अब वो भी एक हिडन मीनिंग दे रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे आप बहुत सी ऐसी हमारे पास स्टोरीज़ होती हैं जिसके अंदर हमें पावरफुल और रूड और एक बहुत ही प्राउड शख्स दिखाते हैं जो बहुत टॉल होता है, बहुत थिन होता है, उसके बहुत शार्प फीचर्स होते हैं और वो बिल्कुल गेज नीचे करके देख रहा होता है, जिससे हम लोगों को बहुत नीचे देख रहे हैं, यानी वो आपसे बहुत छोटे हैं। और बहुत से कैरेक्टर्स जो उसके साथ उस पेज में होते हैं वो उससे ऊपर देख रहे होते हैं, जैसे कि वो उनसे बहुत बड़ा है। तो बुनियादी तौर पर ये जो गेज का डिफरेंस है और एंगल्स का डिफरेंस है, कई दफ़ा ये आपको उस पेज में जितने कैरेक्टर हैं उनके पावर रिलेशनशिप दिखा रहा होता है कि कैसे इलस्ट्रेशन बताती है कि कौन स्टेटस में छोटा है आप या समझ में और कौन बड़ा है और किस तरीके से पावर डायनामिक्स को डिस्प्ले किया जा सकता है। देन हमारे पास इंपॉर्टेंट चीज़ आती है design and layout salient. A key element that attracts viewers' attention such as color, size, foreground and background. So बुनियादी तौर पे इसका सबसे इम्पॉर्टेंट और अच्छा तरीक़ेकार ये होता है दोबारा इलेक्ट्रॉनिक बुक्स में कि आप उसको बहुत आराम से बड़ा कर सकते हैं और बाकी तमाम पेज के अंदर तस्वीरों को गायब करके उस मेन तस्वीर को देख सकते हैं जो आपका राइटर चाहता है कि आप उसे देखो, जो आपका इलस्ट्रेटर चाहता है कि वो सेलिएंट और फोकस और सेंट्रल फोकस हो और आप उसको समझो और आप पढ़ो। सो, अगर आपके पास हार्ड बुक्स हैं या पेपर बुक्स हैं तो उसके अंदर बहुत आसान चीज़ ये होती है कि हम बाकी तमाम कैरेक्टर्स पे।
वाइट पेजेस रख लेते हैं या स्टिकी नोट रख लेते हैं और वो जो सेलिएंट फीचर जो हमें बहुत ही पॉपअप कर रहा होता है उसको सिर्फ देखते हैं और समझते हैं कि एक्चुअली उसके अंदर क्या होने जा रहा है। हम ये भी देखते हैं कि डिज़ाइन और लेआउट कैसा है, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो बैकग्राउंड में रखी हुई हैं, कौन सी फोरग्राउंड में रखी हुई हैं और कैसे वो हमारी आंखों को गाइड कर रही हैं कि क्या चीज़ आपने कहाँ देखनी है और क्या चीज़ आपने कहाँ नहीं देखनी। आप last but not the least important feature, that is organization. Placement at the top or the bottom, left to the right, the center can emphasize an element. तो हम ये देखते हैं कि अगर आपके एक सफ़े पे तस्वीरें बनी हैं या दोनों सफ़े पे तस्वीरें बनी हैं, उसमें मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं, वो ऑब्जेक्ट्स कहाँ रखे हुए हैं, कौन से ऑब्जेक्ट आगे रखे हुए हैं, कौन से ऑब्जेक्ट्स पीछे रखे हुए हैं, कौन से ऑब्जेक्ट सेंटर में लोकेटेड हैं, कौन से राइट साइड के एज पे हैं, कौन से लेफ्ट साइड के एज पे हैं। तो we need to look at up के how things are actually arranged on the page. Does they have any symbolic or interesting secret meaning to um, the writer और राइटर को सजेस्ट करना चाहता है आपको, रीडर को। सो, हम इन चीज़ों को देख सकते हैं, उनको फाइंड आउट कर सकते हैं और उनकी मीनिंग को फाइंड आउट कर सकते हैं। सो, बुनियादी तौर पे हम ये देख रहे होते हैं कि कहाँ कहाँ चीज़ें रखी हुई हैं और आप कैसे कैसे उनको ढूंढते हो उन सफ़ों के ऊपर कि वो कहाँ छुपी हुई हैं। अगर आपकी इलस्ट्रेशन के अंदर ये दिखाया जा रहा है कि कोई कैरेक्टर जो है वो अपनी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ढूंढ रहा है, तो आप खुद भी गौर से देखोगे तो आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी जब तक कि आप उसे अच्छी तरह ढूंढ नहीं लेते कि वो कहाँ पे छुपी होगी। ये इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं आ, और ये वो इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं कि अगर हमें ये खुद पता हो कि इलस्ट्रेशंस के अंदर कौन सी लैंग्वेज है और वो कौन से हिडन कोट्स हैं जिससे आपको इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलती है कहानी के बारे में, तो यही हम बच्चों को भी डिस्कशन के थ्रू और कंबाइंड रीडिंग के थ्रू समझा सकते हैं, सिखा सकते हैं, रीडिंग को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, रीडिंग को फोस्टर कर सकते हैं और बच्चे लाइफ लॉन्ग लर्नर बन सकते हैं और किताबें उनकी बेस्ट फ्रेंड बन सकती हैं।